तो त्योहारी सीजन में फूड रेगुलेटर भी एक्शन में है। लोगों को सब स्टैंडर्ड फूड से बचाने के लिए FSSAI देश भर से फूड सैंपलिंग इकट्ठा कर रहा है। FSSAI सीईओ जी कमला वर्धन राव से जी मीडिया ने खास बातचीत की है, सुनिए।
सर, पहला सवाल, फूड त्योहारी सीजन शुरू हो गया है, एडल्टरेशन भारी मात्रा में कई जगह देखने को मिल रहा है, किस तरह की कार्रवाई, किस तरह की गाइडलाइंस हम उसके लिए कर रहे हैं?
हमने हर फूड सेफ्टी कमिश्नर्स को और हमारे फूड सेफ्टी ऑफिसर्स को चार चार हज़ार से ज़्यादा फूड सेफ्टी ऑफिसर्स है पूरा हिंदुस्तान में, सभी को हमने बोला कि अभी त्यौहार का समय आया है तो स्वीट्स तो बहुत खाते हैं गांव में, शहरों में, और सभी को हमारा स्टैंडर्ड्स के मुताबिक करने के लिए हमने बोले थे। और जितने भी अडल्ट्रेशन का अगर कहीं इंफॉर्मेशन मिल गया था उसका सर्वेलेंस ज़्यादा करने के लिए और जाके इंस्पेक्ट करने के लिए वो सर्वेलेंस सैंपल लेके क्वालिटी लैब्स में उसको टेस्ट करके आ, उनके अगेंस्ट थोड़ा कार्रवाई करने के लिए जितने भी अगर नॉन कंप्लेंट मिल गया है आ, उनके उनके अगेंस्ट कुछ कार्रवाई करने के लिए हमने डायरेक्शन दे दिया।
किस तरह की तैयारियां हैं मतलब मार्केट में, क्योंकि ग्राहक जाता है उसको बहुत सारी तैयारियां आपकी दिखती नहीं है, कई बार मार्केट से वो जो चीज़ें खरीदता था घर पे आके टेस्ट करेगा तब तक तो बहुत देर हो चुकी होती है, तो ऑन स्पॉट ऐसा कोई तैयारी है?
तो सर्वेलेंस सैंपल्स तो बहुत बढ़ा दिए हैं हम। इस साल में एक लाख से अधिक सैंपलिंग उठाने के लिए हमारे डायरेक्शन दिए हैं और नेक्स्ट ईयर हमने सात लाख तक हमने सैम्पलिंग का हमने डायरेक्शन दिए हैं। तो इंक्वायरी हो रहा है बहुत सारा। We will will definitely we are taking action on this.
Sir, देश भर में फूड सॉरी दूध के सैंपल्स हमने इकट्ठा किए थे और कई तरह के अलग अलग लैब्स को हमने उसके कॉन्ट्रैक्ट दिए थे, रिपोर्ट्स आना शुरू हो गई हैं, उसका पूरा रिपोर्ट कब तक आ जाएगा?
देखिए, ऐसा है, honourable health minister has instructed us to take up national level survey और uh, पूरा दस हज़ार सैंपल्स उठाने का डायरेक्शंस दे दिए हैं। तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया और national development dairy development board ने ये सर्वे कर रहे हैं। एक महीने के अंदर आ जाएगा मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स के ऊपर।